हेलो बच्चों, welcome back to my channel. तो बच्चों, आज का ये जो वीडियो है हमारा class 7 sunahari dhup text book से है और इस टेक्स्ट बुक का जो lesson no 18 है, चलना हमारा काम है, इस पार्ट के हम लोग मौखिक, लिखित और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखेंगे। बाकी जो टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज है वो हम लोग दूसरी वीडियो में देखेंगे, जिसमें अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न, व्याकरण बोध, ये सब कुछ रहेगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले है हमारा, देखिए, मौखिक प्रश्न। मौखिक प्रश्न का जो पहला है, इस कविता के माध्यम से कवि ने किसे जीवन का लक्ष्य बताया है? तो इसका उत्तर है, चलना हमारा काम है शीर्षक से कवि का आशय सफलता को जीवन का लक्ष्य बनाने से है। अगला प्रश्न है, कवि अपना परिचय किस रूप में देते हैं? तो इसका उत्तर है, कवि अपना परिचय राही के रूप में देते हैं। अगला प्रश्न है, आठों प्रहर कवि को किसका ध्यान रहता है? इसका उत्तर है, आठों प्रहर कवि को यही ध्यान रहता है कि उसकी गति कभी कम न हो और बुद्धि से वह कभी विचलित ना हो। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए, लोगों को क्या सहना पड़ता है? इसका उत्तर है, लोगों को सुख दुख सहना पड़ता है। यहाँ पर एक छोटा सा स्पेस आएगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अंग, कवि किसकी खोज में भटकते रहे? तो इसका उत्तर है, कवि पूर्णता की खोज में भटकते रहे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। लघुत्तरीय प्रश्न जो है, इसका पहला प्रश्न है, चलना ही मनुष्य का कर्तव्य किस प्रकार है? इसका उत्तर है, चलना ही मनुष्य का काम है, क्योंकि अनवरत आगे बढ़ते रहने से ही मनुष्य मंजिल तक पहुंचता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 2, साथी के मिल जाने से कवि को क्या लाभ हुआ? इसका उत्तर है, साथी के मिल जाने से कवि को यह लाभ हुआ कि रास्ता आसानी से कट गया और उसके सुख दुख को बांटकर साथी ने उसके बोझ को कम कर दिया, जिससे उसे शीघ्रतापूर्वक अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने में मदद मिली। प्रश्न नंबर 3, कवि ने विश्व प्रवाह के लिए कौन सा विशेषण प्रयुक्त किया है? इसका उत्तर है, कवि ने विश्व प्रवाह के लिए विशद विशेषण प्रयोग किया है।
प्रश्न नंबर चार, किसको नहीं बहना पड़ा का क्या अर्थ है? उत्तर, किसको नहीं बहना पड़ा का अर्थ है कि जीवन एक हवा का झोंका है जिसमें सभी को उसी के अनुसार चलना पड़ता है। परिस्थितियां सभी को विचलित करती हैं तथा जीवन पथ पर सभी को सुख दुख का सामना करना ही पड़ता है। प्रश्न नंबर पाँच, कविता की टेक पंक्तियां लिखिए। टेक पंक्तियां मीन्स हर एक पैराग्राफ के बाद में कौन सी लाइन बोली जाती है, है ना। तो कविता की टेक पंक्ति, टेक की पंक्ति है चलना हमारा काम है। जब आप कविता को पढ़ेंगे तो आप कविता में देखेंगे कि हर फाइव लाइन के बाद में, एक पैराग्राफ के बाद में चलना हमारा काम है प्रयोग किया गया है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, तो इसका पहला देखते हैं। प्रश्न नंबर एक, जीवन में किन्हें लक्ष्य की प्राप्ति होती है समझाकर लिखिए। आप व्याकरण बोध के लिए ध्यान दीजिएगा और अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न के लिए आप दूसरा वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और ऊपर आई बटन में भी दे दूंगी, तो वीडियो ज़रूर देखिएगा दूसरा वाला भी, ताकि आपका लेसन कंप्लीट हो जाए। इसका उत्तर देखिए प्रश्न नंबर एक का, जो लोग अपने लक्ष्य को प्राप्त करने का सतत प्रयास करते रहते हैं और प्रत्येक स्थिति में, परिस्थिति में उसी ओर अग्रसर रहते हैं, उन्हीं को लक्ष्य की प्राप्ति होती है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दो, राही कहकर परिचय देने का क्या अभिप्राय है? उत्तर, राही कहकर परिचय देने का अभिप्राय है कि कवि अपने पथ पर निरंतर बिना रुके चलता ही रहता है। मनुष्य का धर्म यही है कि वह प्रत्येक परिस्थिति में निरंतर जीवन पथ पर आगे बढ़ता ही रहे। अतः कवि एक राही की तरह जीवन पथ पर निरंतर अग्रसर है। अगला प्रश्न नंबर तीन देखिए, कवि ने जीवन की अपूर्णता की ओर किस प्रकार संकेत किया है? इसका उत्तर है, कवि जीवन की अपूर्णता की ओर संकेत करते हुए कहते हैं कि जीवन की कठिन परिस्थितियों से विचलित होकर हताश हो जाना जीवन की गति को अवरुद्ध कर देता है, मीन्स रोक देता है। ऐसा जीवन अपूर्ण है। अतः जीवन की पूर्णता के लिए जीवन के सुख दुख को समान भाव से स्वीकार करते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त करना ही जीवन की पूर्णता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर चार, कवि विधाता को अपने विरुद्ध क्यों नहीं मानते? इसका उत्तर है, कवि विधाता को अपने विरुद्ध नहीं मानते क्योंकि इस जीवन में, इस जीवन प्रवाह में प्रत्येक मनुष्य के समक्ष सुख दुख आते रहते हैं। उनसे विचलित होकर हार मान लेना मानव धर्म नहीं है।
जीवन में सुख दुख का आना अटल सत्य है, जिसे सभी को सहना पड़ता है। अतः विधाता को दोष देना तथा उसे अपने विरुद्ध समझना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, क्या सभी जीवन में सफलता के सुखद लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं? यदि नहीं तो क्यों? अपने विचार लिखिए। इसका उत्तर है नहीं, सभी जीवन में सफलता के सुखद लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाते, क्योंकि जिसने जीवन के संघर्षों से हार मान ली और अपने जीवन पथ पर चलना बंद कर दिया, उन्हें सफलता नहीं मिलती मिलती है। और जो लोग विपरीत परिस्थितियों में भी धैर्यपूर्वक निरंतर चलते रहते हैं तथा लक्ष्य की ओर बढ़ते रहते हैं, सफलता उन्हीं के चरण चूमती है। तो यहाँ पर ये वीडियो समाप्त हुआ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें तथा अपनी क्लास में दूसरों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं फिर से अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।